नमस्कार तोस्तों आप सभी कैसे हैं आई होप आप सभी अच्छी होंगे आपके फैमिली में आपके परिजन सब कुसल मंगल होंगे दोस्तों मैं संजे आप सभी क्या स्वागत करता हूं हमारे यूटुब चैनल एश्टो संजेपल आज मैं एक बार फिर से आप लोगों के बीच में आया हूं उपस्तितों एक नया टॉपिक लेकर के एक नए सपनों की समस्याओं का हल लेकर के तो आज हम जो विशने लिकर के आए हैं आप सभी की बीच में आज हम जिस विशने पराव से चाचा करने वाले हैं वह हैं सपने में मोदक देखना जहां दोस्तों मोद जब बिसर्जित किया जाते हैं जब उनका आगमन होता है उस समय इस मिठाई का ज्यादा ज्यादा उपियोग किया जाता है और बहुत ही शुभ और बहुत ही अच्छा यह माना गया है तो दोस्तों सपने में आपको बताना चाहूंगा जो भी हम सपने एक से अधिक बार या या बार बार देखते हैं तो वो जो सपना होता है या सपना हमें कुछ इंडिकेट करता है या बताता है कि निकट भविश में आपके साथ में जो भी चीजे होंगी या तो पॉजिटिव होंगी या तो निकिटिव होंगी लिखें आपके साथ में होकर के जिरूर रहेंगी कि जब भी खास कर, और कोई मिठाई आती है सपने में तो यह अच्छा संखेत होता है यह अच्छा संखेत होता है खास कर, अगर आपने मोदग देखा है तो यह एक गणेश भगवान जी का प्रतीक है क्योंकि उनी से जूड़ी यह चीज है तो यह एक बहुती अच्छा और किसी शुप मंगल कारे की कारे संपन हो सकता है कारे होगा जो कि एक बहुत ही अच्छा चीज होता है किसी फैमली के लिए यदि आप सपने में मोदक को दो भागों में बटा हुआ देखते हैं बीच में ऐसे तोड़ा हुआ है और उसके बीच में जो भी है आप अगर सब्झ सर서 पर आप जाना चाहता है आपके वहाँ पर het फिजहां एक मार्क दर्शन होगा इवक़ा है उफी सब्सक्राइब करें हम tulee ऊपने में सपने की श्रीज में तब तक के लिए चैमातारी दोस्तों